Hello students, welcome to my YouTube channel. 6 अप्रैल की डेट पे जो Notice जारी हुआ है csvtu के वेबसाइट पे, वो Notice का मतलब क्या है? 2021 2021 में प्रवेश लिए सभी स्टूडेंट्स के लिए है वो। जितने भी कोर्सेज में आपने एडमिशन लिया होगा, फार्मेसी में, पॉलीटेक्निक में, इंजीनियरिंग में, लेटरल एंट्री में, ये आपके लिए है Notice और इसे ठीक से समझिए। देखिए, ये Notice कल की डेट पे रिलीज़ किया हुआ Notice है इनरोलमेंट डिफिशियंसी के संबंध में। यहाँ पे सबसे पहली बात यहाँ पे ये लिखी गई है, ये जो पैराग्राफ, दो पैराग्राफ है, इस दो पैराग्राफ का मतलब क्या है? csvtu ये यूनिवर्सिटी और स्टूडेंट्स दोनों के लिए, आई मीन csvtu इसे कॉलेज और स्टूडेंट्स दोनों के लिए Notice जारी की है। और यहाँ पे स्टूडेंट्स को ये कहा जा रहा है कि जिनका एनरोलमेंट नंबर नहीं आया है, उनके फॉर्म में कोई कमी है, कोई डॉक्यूमेंट्स की कमी है, उन डॉक्यूमेंट्स को वो स्टूडेंट्स को कॉलेज में जमा करना है अभी ऑनलाइन और फिर बाद में ऑफलाइन, ये कहा जा रहा है। यानी कि अभी आपको कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन जो चल रहा है उसके वजह से ऑनलाइन जमा करना है अपने कॉलेज में, और कॉलेज आप जो हैं जिस भी कॉलेज में आप पढ़ते हैं वहाँ जमा करेंगे, वो कॉलेज यूनिवर्सिटी को भेजेगी। लेकिन अभी ये ऑनलाइन भेजना है, बाद में आपको ऑफलाइन भी जमा करना होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स फर्स्ट ईयर में, लेटरल एंट्री में, पॉलीटेक्निक में, फार्मेसी में या जो भी कोर्स 2020 में एडमिशन लिए हैं, उन स्टूडेंट्स का अगर एनरोलमेंट नंबर नहीं आया है तो उनके लिए ये Notice इम्पॉर्टेंट है कि आप पहले देख लें कि आपका एनरोलमेंट नंबर क्यों नहीं आया है। अगर आपका एनरोलमेंट नंबर नहीं आया है तो उसमें प्रॉब्लम सिर्फ एक ही है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में जो आपने सबमिट किए होंगे उसमें कोई कमी है। आप कॉलेजेस से पूछिए, कॉलेज लिस्ट तैयार कर चुकी है जहाँ पे स्टूडेंट्स की जिसके जिसके एनरोलमेंट नंबर नहीं आए हैं वो क्यों नहीं आए, उसकी वजह वहाँ पे मेंशन है, कौन से डॉक्यूमेंट की कमी है। आप कॉलेज से पूछिए अगर आपका एनरोलमेंट नंबर नहीं आया है तो, क्योंकि ये लास्ट Notice है, इसके बाद आपका एग्ज़ाम फॉर्म फिल आउट होना शुरू हो जाएगा। जी हाँ, फर्स्ट सेमेस्टर का अभी एग्ज़ाम्स नहीं होंगे अप्रैल में, ये मान के चलिए, क्योंकि एग्ज़ाम फॉर्म अगर आते भी हैं तो उसमें फॉर्म फिल करने में टाइम लगेगा। एग्ज़ाम्स मान के चलिए मई लास्ट में हो सकते हैं, बट ये इनरोलमेंट फॉर्म जिनका नहीं आया है, जिन्होंने 2020 में एडमिशन लिया है, उनके लिए ये इम्पोर्टेंट Notice है। आप इसे इग्नोर ना करें, अपने कॉलेज से पूछिए कि आपका एनरोलमेंट नंबर क्यों नहीं आया है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको फिर से सबमिट करने हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये इनरोलमेंट डिफिशियंसी वाला जो Notice है जो कल की डेट पे जारी हुआ है ये आपको समझ आएगा और आप लोग के लिए helpful होगा। तो इस video को ज़रूर लाइक करें, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियोज़ के लिए। Thank you so much for watching this video.